देखो यहाँ पर मैंने एक पास given क्या है the sum of two numbers is six times their geometric mean so that the numbers are in ratio this ठीक है तो हमें देखो numbers का sum क्या होगा हम number two number assume कर लेते है a and b ठीक है तो सबसे पहले तो इनका geometric mean लिखते है geometric mean क्या होता है इनका a into b to the power 1 by 2 ठीक है अब यह कह रहा है कि two numbers का sum है वो six times of geometric mean है ठीक है तो a plus b is equal to यहाँ पर क्या जाएगा six times of geometric mean क्या है a into b to the power 1 by 2 यही है और हमें क्या find out करना है उनका ratio है नहीं कि a by b चाहिए एक तरह से ठीक है तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे दोनों तरफ square कर देंगे तो a plus या फिर दोनों तरफ square कर देंगे तो क्या चाहिएगा 36 a b ठीक है हाँ तक अब हम क्या करेंगे हमें a by b चाहिए तो हम क्या कर देंगे एक बारी a minus b का holy square लिखते है तो वो कैसे लिखते है a plus b का holy square minus 4 a b ठीक है यह होता है तो देखो a minus b whole square is equal to a plus b का holy square कितना है यह हमार पास देखो 36 a b minus 4 a b तो यह कितना हो जाएगा देखो a minus b का holy square is equal to आगे आपने पास 32 a into b यहां तक ठीक है अब यहां से हम a minus b लिखेंगे तो power 1 by 2 तो यह कितना हो जाएगा यह आजाएगा आपने पास 4 32 का root क्या होता है 4 root 2 16 into 2 क्यों 32 आजाएगा और a b to the power 1 by 2 ठीक है और a plus b क्या था मार पास a plus b is equal to 36 sorry 6 a b to the power 1 by 2 यह मार पास आगया ठीक है यहां तक अब देखो अब हम निकालेंगे सबसे पहले इन दोनों को add करते है add करते है तो हमार पास यह cancel out होगया और 2 a is equal to आजाएगा यहां से देखो a b to the power 1 by 2 यह common आजाएगा इनमे से add करोगे तो and 6 plus 4 root 2 ही आजाएगा अपने पास ठीक है अब दोनों तरब 2 से divide कर दोगे a is equal to आगया a b to the power 1 by 2 ठीक है अब इन दोनों को यह दी हम subtract कर देंगे second में से first minus करेंगे तो कितना आजाएगा 2 b is equal to यह आजाएगा a b to the power 1 by 2 common आगया और यहां से हो जाएगा 6 minus 4 root 2 6 minus 4 root 2 ठीक है तो b is equal to आजाएगा 2 से divide कर देंगे तो a b to the power 1 by 2 and 3 minus 2 root 2 यह आगया यह a आगया यह b आगया तो a by b लिख सकता हूं मैं तो देखो a by b कितना जाएगा a क्या है मेरे पास 3 plus 2 root 2 और इन्टू a b to the power 1 by 2 इन्टू 3 plus 2 root 2 upon b क्या a b to the power 1 by 2 3 minus 2 root 2 यह देखो यहां से cancel out हो गया और इनका ratio क्या जाएगा 3 plus 2 root 2 upon 3 minus 2 root 2 यह हमार पास इसका ratio आजाएगा और यह ही हमें प्रूव करना देखो 3 plus 2 root 2 upon 3 minus 2 root 2 और यह है ठीक है easy है